जुलाई 2024 में जो बजट आया है उसमें हमारे taxation में काफ़ी चेंजेस हुए हैं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हमारे जो इन्वेस्टमेंट हैं या हमारे जो शेयर्स हैं, म्यूचुअल फंड है, हमारी जो प्रॉपर्टी है, उनको बेचने पे हमें जो कैपिटल गेन्स लगता है उस पे जो taxation होता है, जिसे हम short term capital gain tax या long term capital gain tax बोलते हैं, उनमें क्या-क्या चेंजेस हैं वो इस वीडियो में हम समझेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं short term capital gain tax. तो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पहले हम इक्विटी के एंगल से समझते हैं। यदि आपने शेयर में या म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किया है तो वो इन्वेस्टमेंट जो है वो इक्विटी इन्वेस्टमेंट कहलाता है और उसका आपने प्रॉफिट बुक किया है, यानी जिस दिन से खरीदा है उस दिन से लेकर जिस दिन बेचा है वो समय एक साल से कम है तो उसे शॉर्ट टर्म बोलते हैं और उसमें जो आपको प्रॉफिट हुआ है उसे शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन्स बोलते हैं, ठीक है। और उस पे जो टैक्स लगता है उसे short term capital gain tax या STCG टैक्स बोलते हैं। पहले ये टैक्स आपको 15% लगता था, आगे ये टैक्स जो है वो 20% आपको लगेगा। तो इक्विटी में आपका short term capital gain tax 15% से रिवाइज होके 20% पे चला गया है। पहला चेंजेस ये है। अब हम बात करते हैं long term capital gain tax की। इसको भी पहले हम इक्विटी के एंगल समझते हैं, फिर हम रियल एस्टेट वगैरह पे भी जाएंगे। तो इक्विटी में लॉन्ग टर्म क्या होता है कि आपके बाइंग से लेकर सेलिंग के बीच में कम से कम एक साल का पीरियड है तो आपका प्रॉफिट जो है वो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स बन जाता है और उस पर taxation जो है वो थोड़े बेनिफिशियल रेट्स पे होता है। तो पहले उस पे आपको 10% टैक्स देना पड़ता था लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे, और वो 10% जो है वो पहले 1 लाख का प्रॉफिट जो आपका फर्स्ट 1 लाख का प्रॉफिट होता था उस पर टैक्स नहीं होता था। 1 लाख से ज़्यादा जितना भी आपका प्रॉफिट हुआ उस पर आपको 10% टैक्स देना पड़ता था। मान लीजिए आपको एक, एक फाइनेंशियल ईयर में आपको 1.5 लाख का प्रॉफिट हुआ तो पहले 1 लाख पे आपको टैक्स नहीं देना पड़ता था, बाकी के 50,000 जो हुआ उस पर आपको 10% यानी 5,000 आपको जो है लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन आपको देना पड़ेगा। तो पहले ये होता था, अब वो रिवाइज होके 10% से 12.5% हो गया है। तो यानी वही अगर मान लीजिए कि आपको 1.5 लाख का प्रॉफिट हुआ है एक साल में, तो उसमें जो पहले एक साल का थ्रेशोल्ड होता था जिस पे टैक्स नहीं लगता था, अब वो थ्रेशोल्ड रिवाइज करके 1,25,000 रुपए कर दिया है। यानी आपको शुरू के 1,25,000 रुपए पे आपको कोई टैक्स नहीं लगेगा, उसके ऊपर जितना भी आपका long term capital gain tax हुआ उस पे 12.5% आपको टैक्स लगेगा। तो पहले जो 10% लगता था वो अब बढ़ाकर 12.5% कर दिया है। लेकिन जो आपको नो टैक्स की जो लिमिट थी नीचे वो 1 लाख रुपए की थी, अब वो 1 लाख से बढ़ाकर 1.25 लाख। तो पहले 1 लाख से ऊपर आपको 10% लगता था, अब आपको 1.25 लाख से ऊपर आपको 12.5% लगेगा। तो ये जो है ये लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन में रिवीजन हुआ है आपके इक्विटी साइड में।
नॉर्मली डेट साइड में जो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन्स वगैरह जो है वो आपकी जो भी आपका स्लैब होता है उसके हिसाब से taxation होता है। लेकिन अभी एक बड़ा चेंज आया है, वो आया है लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स जो रियल एस्टेट पे था। तो पहले हमको long term capital gain real estate पे देना पड़ता था 20 परसेंट, लेकिन अब उसको भी इक्विटी जैसे साढ़े बारह परसेंट पे मूव कर दिया है। लेकिन ध्यान रखें दो चीजें जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला, आपका रियल एस्टेट का जो पीरियड है वो दो साल का पीरियड है, आपके इक्विटी का एक साल में आपका इक्विटी लॉन्ग टर्म हो जाता है, रियल एस्टेट में दो साल में लॉन्ग टर्म हो जाता है। पहले आप जो 20 परसेंट जो टैक्स भरते थे वो इंडेक्सेशन का बेनिफिट लेकर टैक्स भरते थे, अब वो इंडेक्सेशन का बेनिफिट खत्म हो गया है। अब आपको जो पूरा आपका जितना प्रॉफिट हुआ है, जो आपका बाइंग प्राइस था, मान लीजिए आपने एक लाख में कोई घर खरीदा था और पांच लाख में आपने घर बेच दिया, तो वो नेट जो चार लाख जो है उस पर आपको साढ़े बारह परसेंट आपको लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन भरना पड़ेगा। पहले ऐसा नहीं होता था। अगर आपने एक लाख का घर लिया है, मान लो बीस साल पहले लिया है, तो वो इंडेक्सेशन होते होते हो सकता है उसकी वैल्यू जो है चार लाख हो गई हो अभी। वो इंडेक्सेशन कैसे काम करता है उसका मैंने एक वीडियो बनाया है, आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां पे आप देख सकते हैं। तो अब इसके आगे आपको इंडेक्सेशन कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। इससे आगे बहुत सिंपल है कि आपका बाइंग प्राइस जो है और आपका सेलिंग प्राइस जो है उसका जो डिफरेंस है वो आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है। अगर आपका दो साल से ज्यादा का समय हो चुका है तो, तो आपको उस पर फ्लैट साढ़े बारह परसेंट टैक्स देना है। ये ईज ऑफ यूज के हिसाब से सिंप्लीफिकेशन किया है, लेकिन आपको उसमें इंडेक्सेशन का बेनिफिट नहीं मिलता है। तो कुछ लोगों को इसमें हो सकता है कि इंडेक्सेशन के का बेनिफिट इतना ज़्यादा हो कि शायद टैक्स ना आए, लेकिन इस नई जो चेंज से उनका टैक्स बढ़ जाए। लेकिन कुछ लोगों का उल्टा भी हो सकता है कि जिन लोगों ने बहुत कम ऑन पेपर कम वैल्यू, आपको पता है कैसे ऑन पेपर कम वैल्यू की जाती है, कुछ कैश कंपोनेंट देके और सस्ते में घर खरीदा हुआ है, तो वो इंडेक्स होके भी बहुत बड़ा अमाउंट नहीं आता है। तो जब हम बेचते हैं तो हमको काफ़ी बड़ा कैपिटल गेन्स होता था और उस पर बीस परसेंट लगता था। तो उन लोगों को एक्चुअली थोड़ा बेनिफिट मिला है, क्योंकि अब उनको बीस परसेंट नहीं, अब उनको साढ़े बारह परसेंट ही टैक्स भरना है, लेकिन वो पूरे अमाउंट पे भरना है। तो ये एक और जो है ये बड़ा चेंज जो जुलाई 2024 के बजट में आया है और लागू है। आपके कोई भी क्वेश्चन हो मुझसे नीचे पूछिए, मैं उनका जरूर आंसर करूंगा। Thank you, bye bye.